जारखंड को उसकी प्राकृतिक सौंदर के लिए जाना जाता है जहां जंगल, पहाड, जहरने और मंदिरों का अदभुत द्रिश्य देखने को मिलता है इसके साथ ही जारखंड की राजधानी से करीब 270 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है जारखंड गौवर्मेंट टोल रूम दुमका जो की राज्य के संथाल परगना के दुमका जिले में अस्थापित है टोल रूम दुमका की अस्थापना बिगत 2007 में डिपार्मेंट ऑफ इंडस्टीर गौवर्मेंट ऑफ जारखंड की सहता से हुई थी यहां पर फोलियस डिप्लोमा इन टूल रंडा मेकिंग का कोर्स होता है जो की आसी टे अप्रूब है और मेकिनिकल इंडिन की इकुवेलेंट है संकक्ष है इस टूल डूम का मुख्यू देश लरकाओं को फोरियाज डिप्लोमा का टूल डाय मेकिंग का कुर्स परिस्क्षन देने के बाद अपने रोजगार से जोरना जैसा कि जान रहें कि गवर्मेंट सेक्टर में अभी अपरुचुनीटी बहुत कम होते जा रही है तो इस टूल डूम का मुख्यू देश यह थे कि जो गवर्मेंट जा सकते हैं उसके लिए अपरुचुनीटी खुली हुई है दूसरा अपना प्राइबेट सेक्टर में भी वह जा सकते हैं सबसे मुख्यता यह बात बहुत है जूल कर सीखने के बाद स्टूडेंट अपना मुख्यता वो खूघवार से दूर शक्ते हैं और दूसरे को भी रोड़गार मुहिया करा सकते हैं यहां पर लर्के और जो फेकल्टी है मेरे पूरी तरह से मैचियोड और हाइस्किल्ड हैं जिससे की लर्काओं को कोई भी चीज का टेनिंग देने में अच्छे तरह से काम्याब है जैसे का आपने देखा होगा कि मेरे हैं कि इनिव मेटी प्रोजेक्ट बनाए गया जैसे हो गया küçi 12 aatori ौर पोरा हो निखारते हैं और अपने आपको बाहर आपकर करके अपने बॉर्तिवा को निखारते हैं और अपने नाम को रोशन करते हैं कर दो तुल्रूम दुम्का में लगवग ये 2007 से चल रही है जहां तक डिप्लोमा के स्टुडेंट की बात की जाए तो हर एक साल 63 इंटेक लिया जाता है तो आप समझ सकते हैं कि 12 साल में लगवग 720 इस्टुडेंट इडिशन दे चुके हैं उससे फोल इस डिप्लोमा रहने के चलत तुल्रूम दुम्का के अस्थापना डिपार्टमेंट ऑफ इंडॉस्ट्रियल गववर्मेंट ऑफ जारखंड की पहल से हुई थी जारखंड गवर्मेंट टूल्रूम दुम्का में माटी कला प्रशिक्षन केंद्र भी है जो की माटी से जुड़े व्यवसाईयों और उससे जुड़े व्यक्तियों को लाब पहुचाता है हम लोग सुचते हैं कि कुमार परजापती जो है नेराशा है कि कुमार परजापती को ट्रेनिंग का मोका मिलेगा कि नहीं लेकिन बहुत खुशी का बात है जारखंड सरकार नाम को दिया है एक समय इसा था तो हाथ से मिटी गुंता है पहर से मिटी गुंता था लेकिन एक मेरा इंजिनियर साथ बना दिया उस मसीन को नाम बोलते हैं पगमीन मशीन इधर से जब मेटी को डालते हैं तो इधर से फिनिसिंग होते हुआ आपस चलाуск है आने को बात क्या करते हैं, हम लोग कुमार परजापती पहले मेनवल से चाक को घुमाते हैं, लेकिन एसा एक बेहतरिंग निकाल दिया हमारा कुमार परजापती, इसको नाम बोलते हैं पोटर भील, तो पोटर भील में क्या करते हैं, एक से एक पोडेक्शन हम निकाल सकते हैं जैसे कि कुमार परजा पती लोग, हम लोग मिटी का इश्टो कर दियें, करने को बाद क्या होता है, मिटी मेरा सूख जाता है, लेकिन एसा मिशीन एक निकला है, तो दने बनाने वला उसमें दने बना लेते हैं, दने बनाने को बाद क्या करते हैं, प्रेस मशीन में दिपक ब बनाने को बाद सब पका लेंगे, पकाने को बाद चाहे पता से पका लेंगे, चाहे लकडी से पका लेंगे, गोठा से कुछ भी चिस से पका लेंगे, अगर लकडी पता नहीं हो तो हीट टीटमेंट में एक पॉंड से लेकरके एक वहजार पचतर पॉंड में पका सकते हैं, म मेरा एक थाली बन रहा, पिलेट, एक गिलास बन रहा, एक कटोरी बन रहा, बारा कुलाड बन रहा, एक से एक इसमें हम पोडेक्शन निकाल सकते हैं. झाली बन रहा, बारा कुलाड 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 बन रहा, बारा कुला